हेलो बच्चों, तो आ गए आप हमारी सुंदर सी क्लास के अंदर। तो जल्दी से आ जाइए, दूसरों को भी ले आइए और हमारी क्लास को फटाफट से एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि मुझे पता है आपको बहुत पसंद आती है ये क्लास और आपको काफ़ी समझ में भी आता है, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे कुछ और नया करने का, कुछ अच्छा करने का। तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर सेवन। बच्चे बड़े जो देख रहे होंगे एल थ्री पढ़ने वाले हैं, सोच रहे होंगे भाई चैप्टर सेवन अभी तो स्कूल शुरू हुए हैं, लेकिन बच्चों ये ट्वेल्थ है और हमें सिलेबस कंप्लीट करना है, वो भी आराम आराम से, हमें भागना नहीं है। ऐसा नहीं हो कि अभी तो हम ऐसे स्लो चल रहे हैं, हाँ ठीक है चलो अभी तो जुलाई हुआ है, फिर बाद में भागे कि समझ में भी नहीं आए। तो आराम आराम से पढ़ रहे हैं हम, कोई हमारी इतनी स्पीड नहीं है, बढ़िया से पढ़ रहे हैं। चैप्टर फ्लो आपको पता ही है कि क्या क्या हमने जो है वो करना है इस चैप्टर में और क्या आज करेंगे। तो आज का हमारा जो लेक्चर फ्लो है वो है रासायनिक सिद्धांत के पक्ष में यूरे मिलर का प्रायोगिक प्रमाण, जैसा कि मैंने लास्ट क्लास में कहा था। उसके बाद हम एक आग कोशिका यानी कि प्रिमिटिव सेल कैसे बनी वो देखेंगे, और उसके बाद हम एक प्रतिकृति क्षम तंत्र का विकास यानी कि जो हम ये कहते हैं डीएनए और आरएनए हमारे फेवरेट, वो कहाँ से आए उसके बारे में भी पढ़ेंगे। आज मैं आपको फाइनली ये बता दूंगी कि कोशिका की उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है। तो उससे पहले हमें एक एक्सपेरिमेंट करना है, जिसकी बात हमने जो है लास्ट ऑपेरॉन और हाल्डेन मॉडल के साथ की थी कि जो ऑपेरॉन और हाल्डेन थे उन्होंने ये थ्योरी दी थी कि अकार्बनिक पदार्थों से ही एक जीव की उत्पत्ति हुई है। यह हमने लास्ट पढ़ा था। लेकिन कई बच्चे ने हमसे कमेंट में पूछा कि इसका प्रूफ क्या है, तो उसका प्रूफ है ये यूरे मिलर प्रयोग, ठीक है, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, क्वेश्चन दोनों ही तरीके से पूछा जा सकता है। या तो आपको पूछ लिया जाए कि रासायनिक सिद्धांत के पक्ष में प्रायोगिक प्रमाण दो, या आपको पूछ लिया जाए कि यूरे मिलर प्रयोग को समझाइए, या आपको पूछ लिया जाए कि ऑपेरन हेल्डन थ्योरी का क्या एक्सपेरिमेंटल या प्रायोगिक आपके पास सबूत है या प्रमाण है। तो तीनों तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आइए डिस्कस कर लेते हैं यूरे मिलर प्रयोग। पहले इनको देख लीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इन्हीं की वजह से हमें पता चला कि हमारी उत्पत्ति यहाँ पे धरती पर कैसे हुई, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, ये वो मशीन है जो अभी हम देखने वाले हैं, क्योंकि रियल में हमारे पास वो मशीन नहीं है तो हम फोटोग्राफ में ही देखकर हमारा मन बहला लेते हैं। यही वो मशीन है जिसपे इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया था। ये यूरे मिलर दोनों यहाँ पे प्रेजेंट है, बस आप एक बार इनको देख लीजिए, कोई क्वेश्चन इन पे नहीं आने वाला, पर ध्यान रख लीजिए। मिलर व यूरे का प्रयोग, ठीक है, क्या है। सन उन्नीस सौ तिरपन में अमेरिकी वैज्ञानिक स्टैनले एल मिलर व हैरोल्ड यूरे। अब देखो मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ। यूरे, आपको यू दिख रहा है ना फाइनली, दिख रहा है तो आप इसको यूरे ही पढ़ेंगे। लेकिन मैं बता देती हूँ, कई बुक्स में आपको है ना, इसके लिए आपको अरे भी दिख सकता है। अब बताओ अरे कैसे हो सकता है, तो वह वो बुक वाला जाने, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं बता देती हूँ, कल को आप आ जाओ मैम आपने तो यूरे बताया था, वो तो कह रहा है अरे, भाई स्पेलिंग इसकी ऐसी है और कई बुक्स अरे, और कुछ लोग बोलते भी हैं, ठीक है, हमारे साथ भी, मतलब हमारी मैम ने तो हमें यूरे ही सिखाया था, लेकिन आजकल हम जितने लोगों से मिलते हैं दूसरे टीचर से, वो कहीं इसको अरे भी बोलते हैं, क्योंकि उन्होंने भी कहीं सुना है, कहीं पढ़ा है, ठीक है। तो ये भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ने ऑपेरॉन और हेल्डन की संकल्पना की पुष्टि हेतु प्रायोगिक प्रमाण दिया। इन्होंने बताया कि जो ऑपेरॉन और हेल्डन थे वो बिल्कुल सही बात बता रहे हैं। क्या बात बताई तो याद कीजिए वो भूली बिसरी बातें, कुछ धुंधली धुंधली, यानी कि पुरानी क्लास, अगर जो पुरानी क्लास लगा के नहीं आए हैं उनको मैं थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ, हालांकि आपको पूरी देखनी पड़ेगी। क्या कहा उन्होंने, उन्होंने ये कहा कि जब पृथ्वी जो है यूनिवर्स बना तो पृथ्वी जो है वो क्या होगी, बहुत आग का गोला थी, है ना, अभी जैसी नहीं थी। तो धीरे धीरे जब टेम्परेचर कम हुआ और पृथ्वी पर ये जो गैसेस थी, ऑक्सीजन तो थी ही नहीं, इसीलिए एक इंपॉर्टेंट बात और आप ध्यान रखेंगे कि जो पृथ्वी थी वो कैसी थी, अपचायक प्रवृत्ति की थी, पुरानी पृथ्वी, ठीक है। अब ये पुरानी पृथ्वी, अपचायक प्रवृत्ति, ये क्या है, तो जाइए अपनी Chemistry की तरफ और जरा याद कीजिए कि ऑक्सीकारक और अपचायक किसे कहते हैं, या ऑक्सीकरण या अपचयन किसे कहते हैं, जिसको हम ऑक्सीडेशन और रिडक्शन भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं भाई इंग्लिश में, रिडक्शन। तो हमारे पास भाई एक दो तीन चीजें हैं जिसमें हम यहाँ के रेस्पेक्ट में अगर बात करें तो हम कहते हैं ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण कहलाता है और हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है। ये एक बात हो गई, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि ऑक्सीजन का निकलना और हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है, अपचायक कहलाता है, यानी रिडक्शन कहलाता है। ये तो याद है ना, ठीक है। चलो मेरी भी Chemistry चेक हो गई आज कि ये बात सही है। तो हम कह रहे हैं कि पुरानी पृथ्वी पे तो ऑक्सीजन थी ही नहीं, कल हमने बात की, तो जहां ऑक्सीजन ही नहीं है वहां जुड़ेगी कैसे, और जब जुड़ेगी ही नहीं तो ऑक्सीकरण का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो वहां पे क्या थी, अगर आपको याद है तो हमने कहा था वहां पे हाइड्रोजन थी, तो अब हाइड्रोजन है तो वो जुड़ेगी, भाई जो चीज है तो वो किसी ना किसी से जुड़ेगा, तो हाइड्रोजन का जुड़ना ही तो क्या कहलाता है, अपचयन कहलाता है। तो पृथ्वी कैसी थी पहले, अपचायक प्रवृत्ति की थी। ये बात आप इंपॉर्टेंट है, थोड़ी सी याद रख ले, कई बार सीधे सीधे यही क्वेश्चन आ जाए, नीट में या किसी भी में कि चार ऑप्शन में आपको दे दिया जाए कि पुरानी या आग पृथ्वी थी और चार ऑप्शन दे दे, अपचायक, ऑक्सीकरण या रिडॉक्स, कोई भी आपको एग्जांपल दे दे तो आप ध्यान रखेंगे कि अपचायक थी। और क्यों थी? क्योंकि उस टाइम ऑक्सीजन तो थी नहीं, सिर्फ हाइड्रोजन थी। चलिए, तो जो ओपेरॉन हेल्डन थे उन्होंने कहा कि हाइड्रोजन, मीथेन, अमोनिया ऐसी ही कुछ गैसेस वहां पे थी। उन्हीं से पहले जो हमारे प्रोबायोन्ट, प्रोबायोन्ट मतलब कि प्राक प्रकार के जो जीवत्व है, मतलब जीव के जो प्रतीक है, जैसे कि अमीनो अम्ल है, है ना, वसा है, नाइट्रोजनिक क्षार है, ये बने होंगे। फिर इनसे आनुवंशिक पदार्थ बने होंगे, यानी डीएनए आरएनए बने होंगे, और डीएनए आरएनए से फिर क्या हुआ होगा, जीव की उत्पत्ति हुई होगी। इसके बीच में एक कहानी है कि डीएनए आरएनए से जीव कैसे बना, वो हम अभी डिस्कस करेंगे। पहले यूरे और मिलर का प्रयोग करेंगे। तो यूरे और मिलर जो है वो अपनी इस एक्सपेरिमेंट से ओपेरॉन और हेल्डन की बात को प्रूव कर रहे हैं। उन्होंने लैब में ये कर कर देखा और कैसे करके देखा वो जरा देखते हैं। इसके लिए उन्होंने कांच के फ्लास्क व नलियों की मदद से एक उपकरण तैयार किया। एक कक्ष में उन्होंने हाइड्रोजन, अमोनिया, मीथेन, जलवाष्प का मिश्रण लेकर आग पृथ्वी का अपचायक वायुमंडल सृजित किया। अभी मैंने कहा कैसा वायुमंडल था, अपचायक थी पृथ्वी, तो वैसा किया। और यही गैसेस क्यों ली? क्योंकि ओपेरॉन और हेल्डन भी कह रहे थे कि सिर्फ पुरानी पृथ्वी पे सिर्फ यही गैसें थी और वो उन्हीं के जो परिकल्पना थी उसको प्रूफ करने वाले थे, तो इन्होंने यही गैसेस ली, ठीक है, जो पहले पुरानी पृथ्वी पे रही होगी। गैसीय कक्ष में लगे इलेक्ट्रोड से विद्युत स्पार्क तैयार किया, या विद्युत स्पार्क द्वारा उन्होंने क्या किया, गैसीय कक्ष किया। स्पार्क तो समझते हैं ना कि भाई कोई सर्किट लगा दिया, उसमें करंट फ्लो कर दिया, तो वो सर्किट में क्या स्पार्क्स होंगे, चमकीला चमकीला निकलेगा, उसको स्पार्क कहते हैं। अभी देखेंगे हम इनका जो इंस्ट्रूमेंट है फोटोग्राफ में, एनसीईआरटी में भी दे रखा है, आपकी बुक में भी दे रखा होगा। मिले और यूरे ने अपने प्रयोगों को निर्बाध रूप से अलग लगभग दो सप्ताह। अब इस पे भी मैं एक बात आपको बताना चाहती हूँ, कई जगह आप ये पढ़ सकते हैं दिन में, है ना, यहाँ पे दो सप्ताह दिया है, किसी बुक में एक सप्ताह भी दिया है, लेकिन दो चार छः बुक्स देखने के बाद मेरे जो समझ में आया है कि जो मेनली है वो कहीं जो है अट्ठारह, चौदह से अट्ठारह डेज की बात करते हैं। तो भाई किसी में दो सप्ताह लिखा हुआ है फोर्टीन के हिसाब से, किसी में एक सप्ताह भी लिखा हुआ है, किसी में दिन भी लिखे हुए हैं। तो थोड़ा सा आप इस बात को देख लें कि आपकी बुक में एनसीईआरटी को देख लें कि क्या लिखा है एनसीईआरटी में, तो एक सप्ताह ही लिखा हुआ है, पर आप ध्यान दें कि 18 दिन जो है वो उन्होंने किया था, क्योंकि मैंने नेट पे भी सर्च किया, वहाँ पे भी दो सप्ताह से 18 दिन के बीच की बात कही गई है, ठीक है।
तक जारी रखा है तथा बाद में उपकरण के अंदर एकत्रित हुए द्रव्य के रासायनिक संगठन का विश्लेषण किया। कि उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया और देखा कि क्या हुआ, क्या जीव की उत्पत्ति हुई। इस विश्लेषण से उन्होंने अमीनो अम्ल, जब उन्होंने ये विश्लेषण किया तो जो ऑपेरॉन और हेल्डन कह रहे थे कि इन्हीं गैसों से, यानी कि अमोनिया, जलवाष्प, हाइड्रोजन, मीथेन, इन सब गैसों से क्या उत्पन्न हुए हैं, अमोनिया, नाइट्रोजनिक बेस और ये उत्पन्न हुए, तो उन्हें मिले। उन्होंने, उन्होंने जब ये एक्सपेरिमेंट किया तो इन गैसों के मिश्रण से उनको ये वाले अमोनिक, अमोनिया अम्ल मिले, ग्लाइसिन, एलेनिन, एस्पार्टिक अम्ल। इसको याद करना है आपको भाई, क्योंकि उनको तीन अमीनो अम्ल मिले थे, तो ऑपेरॉन और हेल्डन की बात सही हो गई कि जब ये गैसेस मिली होगी तो अमीनो अम्ल बने होंगे, अमीनो अम्ल बने होंगे तो नाइट्रोजनिक बेस भी बने होंगे, और फिर वही डीएनए आरएनए। इन्होंने सिर्फ यहीं तक की बात प्रूव की है, कहाँ तक की कि अमीनो अम्ल बने हैं, ठीक है। उसके बाद की कहानी ऑपेरॉन और हेल्डन कहते हैं कि इससे फिर डीएनए आरएनए बने होंगे, क्योंकि हम डीएनए आरएनए पढ़कर आए हैं, आपको पता है कि डीएनए आरएनए में नाइट्रोजनिक बेस, अमोनिया, ये सब होते हैं, है ना, होते हैं ना, तो वहीं से बना होगा डीएनए आरएनए और फिर उससे जीव की उत्पत्ति हुई होगी। अब एक्सपेरिमेंट को देख लेते हैं। ये है वो एक्सपेरिमेंट जो उन्होंने अपनी लैब में, जो मैंने आपको फोटोग्राफ में भी बताया था। जरा आप इसकी कहानी को सुने, क्या किया उन्होंने यहाँ पे इस चैम्बर में, इस चैम्बर में उन्होंने क्या किया, वो गैसेस ले ली। क्या बनाई है उन्होंने, ये पुरानी पृथ्वी बनाई है। ये मान लीजिए कि ये पुरानी पृथ्वी है और इसमें कौन-कौन सी गैस है, अमोनिया जो हम कह रहे हैं सी एच फोर, मीथेन, अमोनिया, जलवाष्प और हाइड्रोजन। लेकिन उन्होंने एक प्रपोर्शन लिया है इसका। क्या प्रपोर्शन लिया है वो मैं यहाँ लिख देती हूँ, शायद आपको बुक में ना मिले। सी एच फोर, अमोनिया और हाइड्रोजन, इसका एक two is to one is to two का प्रपोर्शन लिया है। मतलब दो भाग अमोनिया, मीथेन ली है, फिर एक भाग अमोनिया और दो भाग हाइड्रोजन, ऐसा करके मिक्सचर उन्होंने यहाँ पर क्या बनाई है, आग पृथ्वी यानी कि प्रिमिटिव अर्थ बनाई है। इस प्रिमिटिव अर्थ में दो ऐसे इलेक्ट्रोड घुसा दिए और उसको सर्किट से जोड़ दिया है ताकि इस पे करंट सप्लाई होती रहे। ये क्यों? ये इसीलिए क्योंकि हमने जब बात की थी कि पृथ्वी जब पृथ्वी जैसी नहीं थी और वही मैग्ना थी, आग का गोला थी जो हमने कल बात की थी, तो एक तो सनलाइट आ रही थी, ठीक है, दूसरा जब तूफान आते होंगे तूफान तो तब भी आते होंगे ना भाई, वल्केनो आ रहे हैं, ज्वालामुखी फट रहे हैं तो तूफान भी आते होंगे, और लाइटनिंग भी होती होगी, यानी कि स्पार्क्स भी होता होगा, जो बिजली चमकती है ना वो भी होता होगा। तो बिजली चमकती बिजली को चमकाने के लिए, लैब में बिजली चमकाने के लिए उन्होंने यहाँ पे दो स्पार्क्स जो है वो ऐड किए हैं, ठीक है। ओपेरॉन ने भी ये बात कही है, आ, शायद मैं कल बोलना भूल गई हूँ लाइटनिंग के बारे में कि बिजली चमकती है, तो बिजली चमकने की जो कहानी है उसको कंप्लीट करने के लिए उन्होंने ये किया। Two is to one is to two का लिया, इसका एक टेम्परेचर था, इसको हम बोल रहे हैं कि पृथ्वी बहुत आग का गोला थी, तो इन्होंने इस टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए जो टेम्परेचर है वो कितना ले लिया, टेम्परेचर जो है पचहत्तर हजार के आसपास डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास। सोच सकते हो आप, आप तो गर्मी के दिनों में 45 डिग्री में हा हू करने लग जाते हो। पृथ्वी तो हम कह रहे हैं आग का गोला थी, और अभी भी अंदर से, और इसका प्रूफ मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्यों वो बात सही है, क्योंकि अभी भी पृथ्वी के अंदर क्या है, मैग्ना है, ठीक है, सेंट्रल कोर में, ये भी एक प्रूफ है। चलिए, तो क्या है उनकी ओपेरॉन हेल्डन थ्योरी का, तो इतना कुछ टेम्परेचर रहा होगा पृथ्वी का, ऐसा मानते हैं। चलिए, तो इन्होंने इस टेम्परेचर को मेंटेन करना है, पृथ्वी को इतना टेम्परेचर, अब इतनी गर्म कैसे बनाए, तो इसको गर्म करने के लिए उन्होंने यहाँ पे एक सिस्टम लगाया हुआ है। यहाँ पे एक कांच का वही, अ, अ, जो है बीकर या आप कुछ भी बोल दो, ये ले लिया, इसको निरंतर वो क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं। और यहाँ पे पानी लिया है, पानी लिया है और उसको जब गर्म करेंगे किस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर तक पहुंचाना है, मतलब इसको इतना गर्म करेंगे, इतना गर्म करेंगे कि ये जो पानी है ये क्या बन जाए, भाप बन जाए, क्योंकि हमें यहाँ पे जलवाष्प भी तो चाहिए, पुरानी पृथ्वी पे तो जल था ही नहीं, जलवाष्प थी। जो ये एच टू ओ है यहाँ लिखा हुआ है, ये एच टू ओ लिक्विड फॉर्म में नहीं था ना पुरानी पृथ्वी पे, जलवाष्प था। तो इसी के थ्रू हम क्या कर रहे हैं, जलवाष्प यहाँ गई होगी, यहाँ से यहाँ गई होगी और यहाँ से यहाँ आई होगी, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ गई होगी, जलवाष्प भी आ गई होगी। ऐसे यहाँ एच टू ओ लिखा हुआ है, लेकिन इस बात को ध्यान रखें कि ये वैसा वाला एच टू ओ नहीं है, ये जलवाष्प वाला एच टू है जो यहाँ से आ रहा है। एक तो जलवाष्प, दूसरा ये जो उबलता हुआ पानी गया होगा इसने इसको गर्म भी किया होगा, और कितने टेम्परेचर तक मेंटेन रखा हुआ है उन्होंने, पचहत्तर हजार डिग्री सेंटीग्रेड तक मेंटेन करा हुआ है, ठीक है। अब ये पचहत्तर हजार डिग्री सेंटीग्रेड पृथ्वी रही होगी, तो उन्होंने क्या किया भाई, पचहत्तर हजार डिग्री तो थर्मामीटर इतना हमारे पास पता नहीं है या नहीं, पचहत्तर हजार डिग्री, तो उन्होंने क्या किया, जब यहाँ से गया होगा ये पचहत्तर हजार डिग्री का होगा, लेकिन यहाँ पे जब उन्होंने एक टेम्परेचर थर्मामीटर लगा रखा था तो उन्होंने देखा कि हमारा ये जो, जो भी अंदर कुछ बन रहा है उसका टेम्परेचर कुछ 800 डिग्री सेंटीग्रेड के हिसाब से, पचहत्तर तो यहाँ से लेकर आए और उसको गर्म किया तो 800 भी बहुत होता है। भाई 800 डिग्री सेंटीग्रेड किसको कहते हैं, इसके हिसाब से तो काफ़ी हो गया। भाई पृथ्वी इतनी बड़ी है तो उसके लिए पचहत्तर है, तो ये तो ग्लास है छोटा सा, तो उसके लिए 800 डिग्री सेंटीग्रेड भी बहुत छोटी बात है। अब यहाँ से जो क्या होगा, पानी जो जलवाष्प आएगी, यहाँ स्पार्किंग हो गई, और जो यहाँ पे जो भी मटेरियल बन रहा है हमें नहीं पता क्या बन रहा है, उनको भी नहीं पता था क्या बन रहा है, तो वो यहाँ नीचे आएगा। अब यहाँ नीचे आने के आएगा जब, तो यहाँ नीचे आने के बाद उन्होंने क्या किया, इसके चारों तरफ ये वाली जो टेस्ट ट्यूब है इसके चारों तरफ एक जैकेट बनाया था। जैकेट मतलब वो ओढ़ने वाला जैकेट नहीं, एक और टेस्ट ट्यूब लगा दी, एक, एक और टेस्ट ट्यूब इसके चारों तरफ कवर कर ली। उस टेस्ट ट्यूब में ठंडा पानी, एकदम चिल्ड पानी, बर्फ वाला पानी जो है यहाँ पे जा रहा था। क्यों ये क्यों किया? क्योंकि हम बोल रहे हैं कि पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी हो रही है, ये तो गर्म है, अब धीरे धीरे इसको ठंडा कर रहे हैं पृथ्वी को, जो भी मटेरियल बन रहा है उसको धीरे धीरे ठंडा कर रहे हैं। इसको ठंडा नहीं कर रहे, मटेरियल को ठंडा कर रहे हैं, क्योंकि पृथ्वी ठंडी हो रही है तो वो जो मटेरियल वहां बन रहा था वो भी तो ठंडा हो रहा होगा। तो ये मटेरियल को ठंडा करने के लिए हमने यहाँ जैकेट लगाया है ताकि टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाए। अब टेम्परेचर कम होगा तो वही जो जलवाष्प है, जो गैसेज है, वो किस फॉर्म में आ जाएगी, लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी, द्रव्य अवस्था में आ जाएगी। तो ये यहाँ तक आते आते कौन सी अवस्था में आ गई, लिक्विड स्टेट में, और यहाँ पर आकर कलेक्ट हो गई। यहाँ पे लिखा है सैम्पलिंग, तो यहाँ पे जो भी आया उसको उन्होंने क्या किया, कलेक्ट कर लिया एक बीकर में, करते गए करते गए। ये काम उन्होंने कितने दिन तक किया, जो भी अलग-अलग बुक्स में दो सप्ताह, अट्ठारह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, उन्होंने क्या किया, ये प्रोसेस अपनाया। लगातार इंतजार में करते रहे और सोचते रहे, हाय क्या बना होगा, नींद ही नहीं आती होगी उनको। मेरे, मेरे को इतना कोई प्रयोग करने के लिए मेरी तो रातों की नींद खराब हो जाए, क्या बन रहा होगा, क्या बन रहा होगा, क्या बन रहा होगा, ऐसा। और इतना पेशेंस भी नहीं, निकाल निकाल के देखने लग जाएंगे, अच्छा क्या बन रहा है रोज़, है ना, ऐसा होता है हमारे साथ, हम इतना पेशेंस नहीं रख सकते। तो उन्होंने अट्ठारह बीस दिन ये प्रयोग किया और उसको मटेरियल को कलेक्ट करते रहे। ये प्रोसेस होता रहा बार बार, है ना, चक्र चलता रहा। भाई यही वापस इधर गया, इधर से वापस ये गर्म हुआ, फिर ये वापस इधर हुआ, तो ये सैंपल भी इसमें जा रहा है। यहाँ पे देखो ये कनेक्टेड है, शुरू में तो पानी लिया था लेकिन ये सैंपल भी जाता जा रहा है। फिर जब एट लास्ट उन्होंने ये सैंपल कलेक्ट किया 18 से 20 दिन बाद या 14 से 20 दिन बाद, तो उन्होंने इस सॉल्यूशन के अंदर वो तीन अमीनो अम्ल एलेनिन, एस्पार्टिक एसिड वो प्राप्त किए। ठीक है, एलेनिन, एस्पार्टिक एसिड और दूसरा क्या था भाई, ग्लाइसिन। ठीक है, एलेनिन, ग्लाइसिन और एस्पार्टिक एसिड। कभी-कभी मैम का दिमाग भी खाली हो जाता है। चलिए, तो ये तीन अमीनो अम्ल उन्होंने इकट्ठा किए, तो उन्होंने इस बात को प्रूफ कर दिया कि ये तो अमीनो अम्ल बने हैं, इसका मतलब आगे भी प्रक्रिया हुई होगी। ये तो उन्होंने 18 दिन किया और हम तो कह रहे हैं कि पुरानी पृथ्वी से अभी वाली पृथ्वी जो है उसको जागरूक होने में पाँच, पाँच सौ करोड़ साल लगे। कल पढ़ा था ना, 4.5 से बिलियन ईयर एगो पृथ्वी का निर्माण हुआ और यूनिवर्स का निर्माण तो two billion ago, twenty million billion ago हुआ था। तो इतने टाइम तक जब पृथ्वी ऐसी रही होगी इस कंडीशन में, तो भाई अमीनो अम्ल से आगे भी कोई चीजें बनी होगी, जैसा कि ओपेरॉन और हेल्डर कह रहे हैं। तो उन्होंने ओपेरॉन हेल्डन के प्रयोग को प्रूव कर दिया। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको, क्या किया उन्होंने, कैसे कहानी को अंजाम दिया। उसके बाद अब बात करते हैं कि भाई इसके बाद क्या हुआ होगा। अमीनो अम्ल तो बन गए, इसके बाद हमारी जो सेल है यानी कि प्रो सेल है या प्रोटो सेल है वो कैसे बनी होगी, ये एक सवाल आया कि चलो मान लिया नाइट्रोजेनिक बेस बन गए होंगे, आरएनए एमआरएनए सब बन गए होंगे, तो उसके लिए भी कुछ थ्योरीज है जो हम पढ़ेंगे। देखो पहले बात कर लेते हैं, पहली वास्तविक कोशिका के विकास से पहले संभवतः एक आग कोशिका बनी होगी। मतलब जो कोशिका अभी हम देखते हैं कि एक जो है इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और अंदर न्यूक्लियस है, और ये जो ऐसी बातें करते हैं हम बहकी बहकी कभी कभी, मतलब इसके <laughs> बैनर में बहकी बहकी बातें करते हैं, तो वो कह रहे हैं कि पहले कोई आग कोशिका बनी होगी, मतलब प्रिमिटिव सेल बनी होगी पहले, डायरेक्ट ऐसी सेल नहीं बनी होगी जैसी हम देखते हैं, जिसको हम प्रोटोसेल कहते हैं या प्रोटोबायोन्ट भी कहते हैं। प्रोटोबायोन्ट क्या होता है? ऐसे तत्व जो सेल के अंदर रहे होंगे, जिसको हम अभी कह रहे हैं कि अमीनो अम्ल, प्रोटीन, वसा, नाइट्रोजेनिक बेस, ये सब प्रोटोबायोन्ट है, ठीक है, का विकास होगा। इसमें जीव की पहली बाहरी कला उपस्थित होगी और सबसे पहले जीवन की पहली बाहरी कला मतलब पहली जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन जिसकी भी आप बात करते हैं वो बनी होगी पहले, उसके बाद अंदर वाला मटेरियल बना होगा, ऐसा इनका मानना है। अब इसके लिए दो थ्योरीज है, इसके लिए एक्सपेरिमेंट है भाई, ऐसे हम हवाओं में बातें नहीं करते। वो एक्सपेरिमेंट शायद एनसीईआरटी में नहीं है, मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। एक्सपेरिमेंट क्या है कि वही जो ओपेरॉन थे, एक तो ओपेरॉन ने किया और एक और जो साइंटिस्ट थे वो थे सिडनी, सिडनी फॉक्स, ये दो साइंटिस्ट थे। इन्होंने क्या दो प्रैक्टिकल किए इसी बात को आगे प्रूव करने के लिए। भाई यूरे मिलर ने तो अमीनो अम्ल तक की कहानी बता दी कि ये बात तो सही है, उसके बाद की कहानी कि पहली प्लाज्मा कला यानी कि जो प्लाज्मा झिल्ली है वो कैसे बनी, यानी कि जो प्रोटो सेल है भाई प्लाज्मा झिल्ली से कवर होती है सेल, मतलब हम प्लाज्मा झिल्ली बना देंगे अगर तो हम ये कह सकते हैं कि सेल बन गई है, तो वो पहली सेल कैसे बनी, तो इसके लिए इन्होंने एक प्रयोग किया। तो इनकी थ्योरी को बोलते हैं कोसर्वेट, कोएसर्वेट, और इनकी थ्योरी को बोलते हैं मैक्रोस्पोर थ्योरी।
क्या करा इन्होंने, दोनों ने, ओपेरॉन ने क्या किया, एक लिक्विड लिया, इस लिक्विड में वो सारी चीजें भर दी जो प्रिमिटिव अर्थ पर थी, जो यूरे मिलर ने सिद्ध की कि प्रिमिटिव अर्थ पे ये जो अमोनिया है और मीथेन है, इनसे क्या बने होंगे, इनसे वही प्रोटीन्स अमीनो अम्ल बने होंगे। तो मान लो ये अमीनो अम्ल है, ये थोड़े से नाइट्रोजनिक बेस हैं, है ना, मैं थोड़े बना देती हूँ अलग अलग कलर के, ये लो, वसाएं भी होंगी, है ना, वसा भी होगी, प्रोटीन भी होगी। और इन्होंने भी सेम काम किया, लेकिन इन्होंने क्या किया, सिर्फ प्रोटीन लिया और वसा को बाद में डाला। इसने तो इसी में प्रोटीन और इसी में वसा डाल दी, और इन्होंने सिर्फ वसा, प्रोटीन प्रोटीन लिया, वसा को बाद में डाला। तो इन्होंने देखा कि जब किसी द्रव्य में ये प्रोटीन और वसा होते हैं तो ये आपस में मिलकर एक गोले जैसी चिपक जाते हैं, ये आपस में इस तरह से, है ना, ये चिपक गए और ऐसा गुच्छा सा कुछ उन्होंने बना दिया। और जब इसको देखा गया तो उन्होंने देखा कि इस गुच्छे के बाहर एक मेम्ब्रेन जैसा कुछ बन गया, मतलब एक कुछ बाउंड्री बन गई। और ये बाउंड्री किसकी बनी हुई थी, जो इसके अंदर था। क्या था बाउंड्री, प्रोटीन प्लस वसा, जिसको हम लिपिड भी कहते हैं, ठीक है। इन्होंने भी यही काम किया। इन्होंने क्या देखा कि भाई प्रोटीन प्रोटीन इकट्ठा हो गया इधर, और फिर जब इन्होंने क्या ऐड की, उसमें लिपिड ऐड किया, यानी कि वसा ऐड की, तो वसा ने भी इसके चारों तरफ एक बाउंड्री बना दी, ऐसा गुच्छा सा बन गया। तो ये जो प्रोटीन और वसा की लेयर बनी है, और यहाँ पर भी बन गई ऐसी ही लेयर, प्रोटीन और वसा की कोई मेम्ब्रेन जैसी संरचना बन गई, गुच्छे जैसा बन गया। तो क्या ये प्रोटीन और वसा वो नहीं है जिससे हमारी कोशिका झिल्ली बनी हुई है? जरा कोशिका झिल्ली के बारे में सोचो। कोशिका झिल्ली का क्या संगठन है कि उसमें लिपिड और प्रोटीन होते हैं। हालांकि लिपिड की बाई लेयर होती है, लेकिन हम तो पुरानी कोशिका की बात कर रहे हैं, और कोशिका झिल्ली जो है वो लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये कोशिका झिल्ली रही होगी? हाँ, कह सकते हैं। तो ऐसे ही प्रिमिटिव अर्थ पे, यानी कि पुरानी पृथ्वी पे भी हुआ होगा कि जब अमीनो अम्ल, प्रोटीन, वसा जो ये बन चुके हैं अर्थ से धीरे धीरे, उन्होंने क्या किया, ऐसा ही कुछ इकट्ठा होकर एक स्ट्रक्चर बना लिया जिसको हम क्या कह रहे हैं, आग कोशिका या प्रोटोसेल।
कुछ नहीं था इसके अंदर। जो भी हम रामायण पढ़ते हैं ना आजकल की है, माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम है, कुछ नहीं, सिर्फ क्या है, एक झिल्ली है अभी, जिसमें, जिसके अंदर क्या है, वही मटेरियल भरा पड़ा है, प्रोटीन, वसा और इनका। अब इस कोशिका को आगे जिंदा रहना है, ये तो बन गई कोशिका। कब बनी थी फर्स्ट सेल? टाइमलाइन, टाइमलाइन को लेते चलो भैया। 4.5 बिलियन एगो अर्थ बनी, फिर उसके बाद हम थर्ड पे आए जहाँ पे हमने कहा कि डीएनए आरएनए कुछ बने होंगे, ये हमें प्रिमिटिव यानी प्रोबायोन्ट बने होंगे, अमोनिया वमोनिया। और उसके बाद सेकंड, सेकंड बिलियन यानी 2 बिलियन एगो हम कह रहे हैं कि क्या बनी होगी, ये सेल बनी होगी। कौन सी वाली सेल? आग वाली सेल, पुरानी वाली सेल, अभी वाली सेल की तो बात ही नहीं कर रहे। अब क्या हुआ होगा, धीरे धीरे जरा सोचो, इसके बाद की कहानी क्या रही होगी कि अब ये सेल है तो इसको जिंदा रहना है, भाई जिंदा रहना है तो जनन करना है, क्योंकि यही तो कहानी है बायो की कि भाई अगर इस पृथ्वी पर जिंदा रहना है तो जनन तो करना पड़ेगा। तो इसी से क्या हुआ होगा, इसने जनन की प्रक्रिया शुरू होगी। कैसे, वो देखते हैं, पहले एक बार पढ़ लेते हैं। एक तंत्र प्रतिकरण क्षम तंत्र का विकास, प्रतिकृतिकरण तंत्र का विकास, मतलब ये बात कर रहा है आरएनए और डीएनए की। तो हम ये बोल चुके हैं, ऑपेरॉन हेल्डन भी बोल चुके हैं कि अमोनिया, नाइट्रोजनिक बेस और ये सब बने होंगे, उसके बाद आरएनए डीएनए बने होंगे। उससे भी हम ये बात भी पक्की कर चुके हैं कि पहले आरएनए बना होगा, इससे वाले चैप्टर में भी ये कह चुके हैं और अभी भी कह चुके हैं, क्योंकि आरएनए ही सबसे पहला आनुवंशिक पदार्थ रहा होगा जिसमें चेंज होने की वजह से डीएनए ने उसका स्थान ले लिया। और क्यों लिया ये हम पिछले लेक्चर में, मतलब पिछली क्लासेस जो चैप्टर था उसमें पढ़ चुके हैं, क्योंकि DNA is more stable than RNA, DNA ज़्यादा स्थिर है आरएनए से। तो धीरे धीरे डीएनए ने आरएनए की पत्ती काट दी और खुद क्या बन गया, मैक्सिमम जीवों में आनुवंशिक पदार्थ बन गया। हालांकि कुछ में वायरस और जीवाणुओं में आरएनए है, और यही बात इस बात को प्रूफ करती है, क्योंकि हम कहते हैं कि जीवाणु जो है वो सबसे आग प्रकार के हैं। हम क्या बोलते हैं, जब आप क्लासिफिकेशन पढ़ते हो किसी का भी, प्लांट एनिमल सबका, तो सबसे पहले किसको लेकर आते हो, सबसे पहले मोनेरा को लेकर आते हो। और मोनेरा में क्या होते हैं, बैक्टीरिया। तो हम कह रहे हैं बैक्टीरिया सबसे पुराने हैं, और बैक्टीरिया में वायरस में ही क्या है, आनुवंशिक पदार्थ आरएनए है। तो ये बात भी इस बात को प्रूव करती है कि पहला आनुवंशिक पदार्थ क्या रहा होगा, आरएनए रहा होगा। और उसके बाद हम जब आगे बढ़ना शुरू करते हैं, मोनेरा से प्रोटिस्टा है ना, उसके बाद जो है प्लांटी एनिमेलिया, जहाँ भी हम जा रहे हैं कवक जो है, तो उनमें सब में डीएनए मिलता है। तो ये वाली कहानी जो है हम अभी करने वाले हैं कि कैसे इससे बना होगा। तो क्या हुआ, हम बोल रहे हैं कि आरएनए या डीएनए, अभी हम आरएनए की ही बात करेंगे। आरएनए बना तो जब ये कोशिका में ऐसे बन गया। तो इसमें भाई इन प्रोटीन लिपिड्स के साथ क्या रहा होगा, उस टाइम कुछ आरएनए डीएनए भी रहा होगा। तो वही कहानी कि हो सकता है कि कोई आरएनए इसके अंदर चला गया हो बनकर। भाई इन्होंने तो आरएनए डाला ही नहीं था ना, इन्होंने तो अपने एक्सपेरिमेंट में सिर्फ प्रोटीन और लिपिड डाले। अगर ये आरएनए डालते तो क्या ऐसा हो सकता था कि आरएनए भी इनके बीच में पैक हो जाता? हो सकता है। अगर हम आरएनए डाले तो हो सकता है आरएनए भी इनके साथ चिपक ले, अंदर चला जाए। तो ऐसा ही पुरानी पृथ्वी पर हुआ होगा। पुरानी पृथ्वी पर क्या हुआ कि वही एक प्रिमिटिव झिल्ली बनी होगी कुछ ऐसी जो प्रोटीन और लिपिड की बनी होगी, और उसके बीच में रहा होगा आरएनए। ये लो, ये क्या है हमारा आरएनए, और ये क्या है, वही प्रोटोसेल है, पुरानी वाली सेल। अब इसको क्या करना है, जिंदा रहना है, आगे जनन करना है। तो इसने क्या किया, जिस इन्वायरमेंट में ये रह रहा है, किस इन्वायरमेंट पे रह रहा है, ऐसी पृथ्वी पे जहां पे ये अमीनो अम्ल प्रोबायोन्ट है। प्रोबायोन्ट में हर बार अब एक ही वर्ड यूज करूंगी, प्रोबायोन्ट। प्रोबायोन्ट का मतलब क्या है, पहले भी बता चुकी हूँ, वही नाइट्रोजन क्षार, अमीनो अम्ल, जो कि ओपेरॉन हेल्डन की थ्योरी में आए हैं, अमीनो अम्ल, प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट, चलो थोड़ी दिन बाद बनी है, ठीक है। तो यही है, इन्हीं से तो होगा। तो ये चीजें रही होंगी। मान लो ये उस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं जहाँ पे आसपास यही प्रोबायोटिक सब चीजें हैं। ये लो वाइट वाइट बना देती हूँ। अब ये क्या रहे होंगे, इनको भाई जनन करना है और खाना भी चाहिए। क्या खाना खाएंगे, ये जो है वो खाएंगे, कुछ और तो इनके पास वैरायटी तो पेश करने आएगा नहीं कोई कि लो तुम्हारे लिए पिज्जा लेकर आऊं। जो है क्या है, यही चीजें पड़ी हैं आसपास। तो इन्होंने क्या करा, खाना शुरू किया, वृद्धि की और वृद्धि की, और फिर इनको समझ आई कि एक ना एक दिन तो मुझे मरना है, जीवन का परम सत्य तो मृत्यु है, तो मुझे मरना है। तो इस आरएनए की जो कैपेसिटी है क्या करने की, अपने आप को डुप्लीकेट करने की, आरएनए में भी होती है ना भाई, वायरस भी तो अपने आप को डुप्लीकेट करता है। तो आरएनए ने क्या किया होगा, आरएनए कर दिया मैंने, थोड़ा सा इसको सही कर दें। आरएनए क्या, आरएनए ने क्या हो गया, क्या किया होगा, वही एक से दो, दो से तीन सेल बनाई होगी और उसके चारों तरफ भी ऐसी कोई मेम्ब्रेन बन गई होगी। अब देखो जैसे जैसे जीवों की संख्या बढ़ती रही, जीव मतलब वही इस कोशिका की संख्या बढ़ती रही, वैसे वैसे खाना कम पड़ेगा। भाई खाना तो लिमिटेड ही है पृथ्वी पर, वही प्रोटीन वही वसा है, है ना। बन भी रहा होगा तो इतनी स्पीड से नहीं बन रहा होगा जितनी स्पीड से ये, क्योंकि एक तरह से आप ये मान सकते हो कि ये बैक्टीरिया है, क्योंकि सबसे पहले बैक्टीरिया बना। तो अगर ये बैक्टीरिया है तो ये कितनी जल्दी डिवाइड हो रहा होगा, बैक्टीरिया और वायरस तो बहुत जल्दी कैपेसिटी में डिवाइड होते हैं ना। तो जब ये सेल्स बढ़ने लगी तो आसपास का खाना क्या होने लगा, खत्म।
अब क्या करना है, खाना खत्म हो रहा है भाई, तो क्या वही जीवन का परम सत्य, एक जानवर दूसरे जानवर को खाता है, एक बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है। तो इनके पास क्या था, इनके पास खाने के लिए या तो वो बाहर वाली चीजें थी या फिर दूसरी कोशिका। तो इन्होंने क्या किया होगा, नेक्स्ट उस पर ले लूं मैं, इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने भी वही किया, क्या बड़ी मछली ने छोटी मछली को खा लिया। तो अब क्या किया होगा कि भाई जो नई नई सेल बनी होगी वो तो छोटी होगी साइज में, वो तो धीरे धीरे वृद्धि करेगी। तो कोई बड़ी आग कोशिका ने, कोई बड़ी आग कोशिका ने जिसके पास अपना आरएनए है, उसने किसी छोटी आग कोशिका को खा लिया। तो अब की कहानी क्या हो गई, ये कुछ ऐसा, अब मैं पूरे सर्कल्स बना रही हूँ क्योंकि वही थोड़ा सा क्या पेन चलने में दिक्कत आती है। ये लो, ये छोटी वाली को खा लिया इसने, इसको व्हाइट में बना दे छोटी को। अब जरा इसको देखो, इस वाली प्रोटोसेल को देखो जरा, क्या ये आपको अभी वाली सेल से कुछ मिलती जुलती दिखती है? हाँ दिखती है, न्यूक्लियस बनने वाला है इसमें, है ना। तो कुछ ऐसा हुआ होगा। और अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे, जब हम बैक्टीरिया पढ़ते हैं तो हम ये कहते हैं कि जो प्रोकैरियोटिक कोशिका है उसमें बाकी कोई ऑर्गन तो होते नहीं है, ये प्रोकैरियोटिक कोशिका ही है। और हम कहते हैं कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं पहले बनी है क्योंकि उनका नाम ही प्रोकैरियोट है, सबसे पहली सेल प्रोकैरियोट बनी थी। क्या ये प्रोकैरियोटिक सेल नहीं है जिसमें अपना डीएनए और कोई ऑर्गन नहीं है, कुछ भी नहीं है इसके पास, सिर्फ ये एक संरचना है। और ये एक संरचना क्या होती है प्रोकैरियोट में, अगर आपको याद हो तो मीजोसोम होती है। और मीजोसोम के लिए यही कहा जाता है कि पुराने टाइम में किसी प्रोकैरियोटिक कोशिका ने किसी दूसरे बैक्टीरिया या प्रोकैरियोटिक सेल को खा लिया होगा जो आगे जाकर मीजोसोम बन गया, और यही मीजोसोम हमारी वाली सेल में माइटोकॉन्ड्रिया बनकर आया है। और इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया में अपना पर्सनल डीएनए होता है। ये बात तो आपको पता होगी, है ना, पढ़ के आए हैं हम कि डी एक तो माइटोकॉन्ड्रिया और एक हरित लवक, यही दो ऐसी और, जो है अंगक है कोशिका में या ऑर्गेनल्स है जिनमें अपना पर्सनल डीएनए होता है। तो भाई ये देखो, ये बन गया, ये बन गई आपकी प्रोकैरियोटिक कोशिका या बैक्टीरिया जिसमें खुद का डीएनए है और एक मीजोसोम है जो कि फ्यूचर में जाकर माइटोकॉन्ड्रिया बनने वाला है, ठीक है। तो ये बन गई। फिर वही धीरे धीरे कुछ परिवर्तन हुए होंगे इसमें, और जो ये आरएनए से क्या बन गया होगा, डीएनए बन गया होगा, और फिर ये कोशिका पूरी कंप्लीट हो गई होगी, इसमें कुछ ऑर्गन्स बन गए होंगे और हमारी आज वाली कोशिका का निर्माण हुआ होगा जिसको हम कहते हैं यूकैरियोट।
इसके बीच में बहुत सारी कहानियां हैं, लेकिन वो कहानियां अभी समझाने का कोई मतलब नहीं है। देखो मैं थोड़ा बहुत आपको समझा देती हूँ। अगर आप सोचो तो पुरानी वाली कोशिका तो दूसरे जीवों को खाती थी, ठीक है, पहले तो इसने आसपास की चीज़ों को खाना शुरू किया, फिर दूसरी कोशिकाओं को खाना शुरू किया, लेकिन वही है ना कि दूसरी कोशिकाओं को भी कब तक खाएगी, तो इसने सोचा कब तक चलेगा ये, कब तक मैं दूसरों का शिकार करूंगी, तो फिर इसके मेरे पास अपना पर्सनल आरएनए है, क्या मैं इससे कुछ कर सकती हूँ। तो हो सकता है इसने कुछ ऐसी चीज़ें, पहले तो रसायनों को खाना शुरू किया होगा जो पृथ्वी पर, क्योंकि पृथ्वी ठंडी हो रही है और चीज़ें बन रही है, तो भाई सल्फर भी बनी होगी, ऑक्सीजन भी बनी होगी, तो धीरे धीरे इसको लगा होगा नहीं मैं ऑक्सीजन या सल्फर से भी खाना बना सकती हूँ, है ना, क्योंकि हम पढ़ते हैं कि स्वपोषी जीव दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रकाश संश्लेषी जो प्रकाश से खाना बनाते हैं, और दूसरे होते हैं रासायनिक संपोषी जिसको कीमोट्रॉपिक बोलते हैं, जो रसायनों से खाना बनाते हैं। तो हो सकता है पहले ये रसायनों से, आसपास की चीज़ों से खाना बनाना शुरू किया हो, फिर इसको पता चला नहीं सनलाइट से भी खाना बनाया जा सकता है, तो इसने सनलाइट से खाना बनाना शुरू कर दिया हो, और फिर ऐसे ऐसे करते करते हमारे पास जो है वो जीव की उत्पत्ति होगी। और कितना टाइम लग गया, टाइम बताओ भाई, टाइम भाई चार पॉइंट पाँच साल बिलियन एगो पृथ्वी बनी, और दो बिलियन यानी कि कम से कम हमें वन पॉइंट फाइव के समथिंग जो है क्या टाइम लग गया एक सेल बनाने में। तो भाई कोई छोटा पीरियड नहीं लगा, ये जो कहानी मैंने दो मिनट में बोल दी इसको बनने में धीरे धीरे हुआ, और आपके साथ भी हो रहा है, आप भी विकसित हो रहे हो। मैंने आपसे पहले भी कहा आपके जीन्स में भी परिवर्तन हो रहे हैं, लेकिन ये कोई ऐसे नहीं होता है कि आज एक जो है, जैसे हम पढ़ते हैं कि भाई जो विकास हुआ उसमें हम सीरीज पढ़ते हैं ना पिछले जो आप इलेवेंथ में पढ़ के आए हो कि पहले तो भाई पोरीफेरा है, फिर सिलेंट्रेटा है, है ना, फिर उसके बाद टीनोफोरा है, इस तरह से चला। और कॉर्डेटा की भी अगर हम बात करें तो हम कहते हैं कि पहले जो है वो पिसेज आई यानी मछली आई, मछलियों के बाद एम्फीबिया आए, एम्फीबिया के बाद एविज आए, उन्होंने उड़ना शुरू किया। उसके बाद फिर सॉरी मछलियों के बाद मछली आई, एम्फीबिया आए, फिर रेप्टाइल्स आए जिन्होंने तैर मतलब बाहर चलना शुरू किया, फिर उन्होंने उड़ना शुरू कर दिया तो पक्षी बन गए, और वापस वो ज़मीन पर आ गए तो मैमेलिया बन गए। ठीक है, तो ऐसी कहानी ये बहुत सालों में हुआ। ऐसा नहीं कि आज एक मछली आंख बंद करके सोई है रात को, सुबह उठी तो वो एम्फीबिया बन गई, ऐसा नहीं हुआ, धीरे धीरे हुआ। और इसके पास हमारे पास प्रमाण है जो हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में कि क्या प्रमाण है हमारे पास, जो हम कनेक्टिव लिंक्स पढ़ते हैं, है ना। इलेवेंथ की क्लासेस चल रही है, उनको बताती हूँ मैं कनेक्टिव लिंक्स क्या है, आर्कियोप्टेरिस और उसके बारे में आपने भी पढ़ा होगा जब आपने इलेवेंथ पढ़ी होगी। ठीक है, तो ऐसे जो है एक कोशिका की उत्पत्ति हुई होगी और हुई है क्योंकि हमारे पास इसके प्रूफ्स हैं। ठीक है, चलिए पढ़ोगे आगे जब रिसर्च वगैरह करोगे थोड़ी है ना। सारा ज्ञान ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में थोड़ी लेना है, कहानियां और भी है, किस्से और भी है जो आपको आगे पढ़ने हैं। तो ट्वेल्थ के हिसाब से इतना ही ज्ञान काफी है। और सेल्फ रेप्लिकेशन सिस्टम इन्वॉल्व, ठीक है। अब कैसे जो है आरएनए और डीएनए का निर्माण हुआ, तो ये हम जेनेटिक्स वाले पार्ट में पढ़कर आए हैं कि आरएनए प्रथम संकलना, संकल्पना के अनुसार प्रथम कोशिका में आरएनए जीन रहे होंगे, ठीक है। मतलब पहला आनुवंशिक पदार्थ आरएनए था। इन्हीं जीनों में प्रोटीन संश्लेषण का निर्देशन किया होगा, क्योंकि आरएनए ही प्रोटीन बना सकता है, डीएनए अकेला कुछ नहीं कर सकता। तो आरएनए ने प्रोटीन बनाए होंगे क्योंकि उनको उस टाइम प्रोटीन की जरूरत थी। राइबोसोम उत्प्रेरक अणु है जिस, जिनकी इसमें स्पष्ट भूमिका रही होगी। बाद में विकासीय यात्रा में, मतलब जो इवोल्यूशन हो रहा है, जो विकास हो रहा है, आरएनए से रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन द्वारा, ये बात हम पहले कर चुके हैं लास्ट चैप्टर में कि आरएनए क्या करता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन द्वारा क्या बना लेता है, डीएनए बना सकता है, जिसको हम रिवर्स सेंट्रल डोगमा भी कहते हैं, जिसको टेमिनिज्म भी कहते हैं। तो द्वारा डीएनए बना होगा और फिर धीरे-धीरे डीएनए जीनों का बनना प्रारंभ हो गया होगा। आरएनए ने डीएनए बना लिया, लेकिन डीएनए ने तो आरएनए का पत्ता साफ कर दिया, क्योंकि डीएनए is more stable, DNA स्थिर है, है ना, इस पे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता, इस ये डबल स्टैंडर्ड है, ये खुद की प्रतिलिपि बना सकता है, आरएनए खुद की प्रतिलिपि नहीं बना सकता। ये बात हम पहले पिछले चैप्टर में करके आए हुए हैं। तो डीएनए ने इसकी जगह ले ली और आज पृथ्वी पर डीएनए ही डीएनए है, आरएनए तो बहुत कम है, सिर्फ काम काज के लिए उसको रखा हुआ है एज ए नौकर कि तू प्रोटीन बना मेरे लिए, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ जो है वो आज का जो टॉपिक है, देखिए डीएनए भी काला सा मैं लेके आई हूँ सांप जैसा, इसने आरएनए को ढस लिया। तो इसी के साथ आज की जो हमारी कहानी है वो ख़त्म होती है। और क्या-क्या देखा हमने ये आपको पता ही है। तो सबसे इम्पोर्टेंट तो ये था यूरे मिलर प्रयोग, और डायनासोर भी आ गए, क्योंकि विकास की बात हो और इनकी ना हो तो कैसे पॉसिबल है। तो चलिए जल्दी से फटाफट, जैसे मैंने कहा, एक लाइक Share कर दीजिए फटाफट से। I hope मैं आपको समझा पाई हूँ कि कैसे विकास हुआ है, और आगे भी हम पढ़ते रहेंगे क्योंकि एक क्लास में सब कुछ पॉसिबल नहीं है, तो आगे इसको और डिस्कस करते रहेंगे प्रमाणों को। तो मिलते हैं अगली क्लास में अगले नए टॉपिक के साथ।